हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो वीदिस कोकिंग आज हम टॉमेटो उपमा या टॉमेटो भाद भी बोलते हैं वह बनाएंगे यह टॉमेटो की फ्लेवर की उपमा है यह ब्रेकफास्ट रेसिपी है यह बहुत ही टेस्टी बन दिया तो सबसे पहले इक कडाई में मैंने एक कप सूजी को रोस्ट करने के लिए रख दिया है इसको हम बीना तेल के रोस्ट करेंगे सूजी में से अच्छी से खुश्बू आने लग गई है तो सूजी हमारी सिख चुकी है अब मैं इसको एक बाउन में निकाल लूँगी एक पैन में तीन टेबल स्कून आईल मैंने गरम करने रख दिया है तेल हमारा गरम हो चुका है तो अब मैं इसमें चाना दाल और उरद दाल दाल दूँगी इसमें मैं राई डाल दूँगी करी पत्ता और प्याज और हरी मिश्च को मैंने बारिक चौप करके रखा तब वो डाल दूँगी इसको थोड़े देर सौते होने देंगे और अब मैं इसमें कैप्सिकम है जो मैंने बारिक काटकी रखे वो डाल दूँगी आप चाहिए तो इसमें गाजे भी डाल सकते हैं अब मैं इसमें नमक जाल दूँगी हल्दी और हरी मटर जो आती है वो डाल दूँगी इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको डग करके मैं कुख होने दूँगी यह अच्छे से कुख हो चुका है तो अब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी और इसको भी अच्छे से मिक्स करके डग करके कुख होने दूँगी टमाटर अच्छे से कुख हो चुके है तो अब मैं इसमें गरम पानी गुन गुना पानी डाल दूँगी और पानी सूजी जो हम लेंगे उससे तीन गुना पानी होगा यहां पर मैंने एक कप सूजी लिया है तो मैं इसमें तीन कप गुन गुना पानी डाल दूँगी इसको उबर लें देंगे जब पानी हमारा बॉइल होने लग जाएगा तब हमने जो सूजी रोस्ट करके रखे थी वो डाल देंगे और उसको कंटिन्यूसली हम हिलाते रहेंगे ताकि उसमें लंप्स नहीं पड़े दीरे दीरे सूजी आड़ करते रहेंगे और उसको हिलाते और मिक्स करते रहेंगे सूजी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और उकमा भी हमकार्य दीरे दीरे पूख हो रहा है अगर अगर आप सूजी पहले डालेंगे और पानी बात में डालेंगे तो उपमा का टेक्सचर अलगाएगा और अगर आप पहले पानी डालते हैं और फिर सूजी डालते हैं तो उपमा का टेक्सचर अलगाएगा उपमा हमारी almost ready हो चुकी है तो अब मैं इसमें धनिया पत्ति डाल दूँगी और इसको अच्छे से mix कर लेंगे गैस को मैं बंद कर देती हूँ उपमा हमारी ready हो टेस्टी टॉमेटो उपमा ready हो चुकी है इसको आप चाहें तो coconut chutney के साथ या peanut chutney के साथ साव कर सकते हैं तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी है तो इसको वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू